जोया का आदाब, शोर्ट तन्वीर साहिब, अमजद लिवीर साहिब, पासिमा और नादिया की पर्माइश पर, आज सबके हर दिल अजीज, अमजद इसलाम, अमजद साहिब, हमारी वैसल के लिए कुछ नई, एक नई नजब और एक जब्द लेकर आएं, अमजद सा बहुत बहुत शुक्तिया, जो यह असल में बल्कुल पादा बरे चीजें हैं, जो भी बही चपी भी नहीं है, तो मैं आपके वगाते उस्पन के सब दोस्तों के जिए, इसको खास्ता रहते, और एक जिए पगते आएं, पहले वादर के चंशेर है, कि इस सुबह जिंदगी से शन जाता नहीं हुन है, लगता है यूं के नीन से जागा नहीं हुन है, गर्मी मेरे शौर की देती है मुझ को शब्ल, किस्नत के सद्ध हाथ का लिखा नहीं हुन है, किस्नत के सद्ध हाथ का लिखा नहीं हुन है, दरपेश सुबह जाम है, ये कैसी कश्मकश, कैसे बनू मैं उसका, के अपना नहीं हुन हुन है, मुझ को फृष्टा होने का दावा नहीं मगए, जितना बुरा समझते हो, उतना नहीं हुन है, इस तरह फेर फेर के बाते न कीजिए इस तरह फेर फेर के बाते न कीजिए लगजे का रुख समझता हूं बच्चा न कीजिए इस तरह फेर के बाते न कीजिए लगजे का रुख समझता हूं बच्चा न कीजिए और देखी हुई सी लगती है हर रह गुजार कीजिए इन बच्चियों से पहले तो गुज़रा न कीजिए और दिल को गवाह करके लिखा जो भी कुछ लिखा है दिल को गवाह करके लिखा जो भी कुछ लिखा काज़ का पेट भरने को लिखता दें कि अमजद की घीड ऐसी के चलते से ले गए, कुछ भी यहां पे ध्यान से देखा नहीं हुआ है। कुछ भी यहां पे ध्यान से देखा नहीं हुआ है। अब तरफेश सुखोशान है यह कैसी कच्मकच, कैसे बनूना उसका के अपना निगून मैं, और इस तरहां पेट के बाते अनकी दिये लेगे का रोख समझता हुआ है। अब यह नर्म है। इसको नान है कहा उसने। चुरू होती है कि कहा मैंने महे कामल की आहद पर समंदर क्यों मचलते हैं। दिनों में किस लिए अर्मा जगाती हैं, सुनेरी, चांदी, राते, यह इनके बीद कैसी दोस्ती है, क्या ताल्युक है। कहा उसने, कहा उसने, पशिश के बाद में जो तुस सुना तुमने, वो सब बाते किताबी और हिसाबी हैं। किशिश के बाद में जो कुछ सुना तुमने, वो सब बाते किताबी और हिसाबी हैं। हकीकत सिर्फ इतनी है। मका और लामकां के दर्मियां जो वक्त का दर्या सकता है। कहीं उस पर कोई एक फुल है जिसने जो रखा है निगाहों की पॉंच से दूर दो ओचल किनारों को मानी जिसने पश्चे हैं। मैं को तुस के आद है। कहा उसने किशिश के बाद में जो कुछ सुना तुमने, वो सब बाते किताबी और इसाबी हैं। हकीकत सिर्फ इतनी है मता और लाउता के दर्मया जो वच्च का दरिया से बहता है। कहीं इस पर कोई एक फुल है जिसने जो रखा है निगाहों की पॉंच से दूर दो होचल किनारों को मानी जिसने बख्षे हैं नए कुछ इसके आ रहा हो। अगर अजब गादू है इस दर्या में और इसके चिनारों में अगर अपनी तरफ से आके मैं तुनको फुकारूं तो अगर अपनी तरफ से आके मैं तुनको फुकारूं तो मेरी आवाज तुनको इस कदर नद्दीब से आती हुई मैसूस होगी यू लगेगा जिस तरह मैं हाद बरके फास ले पर पास हूँ इसनी कि तुम चाहो तो मुझको बाजिवां में भर दी सकते हो मेरे कानों में चुके से वो बातें फ़र भी सकते हो वही बातें जो जाने कब से कहना चाहते ते तुम रहो ना सुन्दरी तुम वाह वाह मेरी आवाज तुम को इसकदर नजीव से आती हुई मैसूस होगी यू लगेगा जिस तरह मैं हाद बरके फास ले पर पास हूँ उतनी कि तुम चाहो तुम उचको बाजिवां में भर भी सकते हो मेरे कानों में चुपके से वो बातें थर भी सकते हो वही बातें दुझारे कब से कहना चाहते के तुम पहो ना सुन नहीं हूँ मैं और अगर तुम जानना चाहो के ऐसा किस तरह मौंकिन है तो आओ वही अपने किनारे पर खड़े होकर मेरे बारे में कुछ सोचो में देखो आगे हूँ पहो ना सुन नहीं हूँ मैं अगर तुम जानना चाहो के ऐसा किस तरह मौंकिन है तो आओ वही अपने चनारे पर खड़े होकार मेरे बारे में तो चोचो में देखो आगे जाए। बहुत बहुत शुक्रिया आजिए। बहुत शुक्रिया आजिए।